दोस्तों, कला में हमें खुश करने और एंटरटेन करने की क्षमता तो जरूर होती है, परंतु क्या आप जानते हैं कि कला में इतनी क्षमता होती है कि यह संपूर्ण ब्रह्मांड को रियल टाइम में चेंज कर सकता है और किया भी है। पूरे विश्व में कुछ ऐसी कलाकृतियां हुई हैं जिन्होंने सामाजिक, राजनीतिक, यहाँ तक कि कला के विषय में सोचने तक के तरीके में क्रांति ला दी थी। कुछ ऐसे कलाकार हुए जिन्होंने अपनी कलाकृतियों में कुछ ऐसा चित्रित कर दिया जो हम आज के इस आधुनिक युग में देखते हैं। उन्होंने इसी चीज को दशकों पहले अपने Paintings में चित्रित कर दिया था। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कुछ ऐसे ही Paintings के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ अंत तक इस वीडियो में। और इस वीडियो को शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हमारी अपकमिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल के बेल आइकन को जरूर दबाइए।
दोस्तों, दसवें नंबर पर आती है the persistence of memory by Salvador Dali. यह पेंटिंग साल्वाडोर डाली ने 1931 में बनाई थी। यह पेंटिंग सरियलिज्म थीम पर बनी सबसे मशहूर पेंटिंग में से एक है। साल्वाडोर डाली को उन्नीस सौ उनतीस में उनके घर और उनके गांव से निकाल दिया गया था। डाली ने यह पेंटिंग गरीबी की हालत में बनाई थी। घर से निकाले जाने के दो साल बाद ही 27 साल की उम्र में डाली ने यह मास्टरपीस बनाया। कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि इस पेंटिंग में दिखाई जाने वाली क्लॉक अल्बर्ट आइंस्टाइन की जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को दिखाती है। डाली इस बात से साफ इनकार करते हैं और कहते हैं कि उनको इस पेंटिंग के प्रेरणा सूरज के पिघले हुए एक पनीर के टुकड़े से मिली। साल्वाडोर डाली की ज़्यादातर Paintings में चींटियां देखने को मिली जाती हैं, जो यह दिखाती हैं कि कोई भी चीज़ हमेशा नहीं रहती और उसका मरना और सड़ना तय है। यह पेंटिंग अब museum of modern art New York city में देखी जा सकती है। नौवें नंबर पर आती है the fighting temeraire by J M W Turner. यह अंग्रेजी कलाकार जोसेफ मेलार्ड विलियम टर्नर द्वारा बनाई गई एक ऑयल पेंटिंग है, जिसे 1838 में चित्रित किया गया था और अठारह सौ उनचालीस में रॉयल अकादमी में प्रदर्शित किया गया था। पेंटिंग में 98 गन एच एम एस टेमेरियर को दर्शाया गया है, जो कि ट्रफाल्गर की लड़ाई में लाइन में अंतिम दूसरे दर के जहाज़ों में से एक है। टर्नर ने पेंटिंग को अपने स्टूडियो में रखा, जो खरीदारों के लिए एक शोरूम के रूप में भी काम करता था। जब तक उनकी मृत्यु नहीं हो गई, यह उनके स्टूडियो में पड़ी रही। अब यह painting national gallery of London में देखी जा सकती है। जे एम डब्ल्यू टर्नर की जो पेंटिंग है, इसकी लगभग कीमत 47.5 मिलियन डॉलर है। आठवें नंबर पर आती है water lilies by Claude Monet. Water lilies French impressionist painter Claude Monet की 250 ऑयल Paintings की एक सीरीज है। यह पेंटिंग उनके घर का फूलों का बगीचा दर्शाती है।
इन 250 पेंटिंग में से ज़्यादातर मोनेट ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी 30 सालों में बनाई थी। यह ज़्यादातर पेंटिंग्स मोनेट ने मोतियाबिंद से जूझते हुए बनाई थी। मोनेट ने अपना काम अठारह में शुरू किया था, जब वह गिरवनी के एक छोटे से गांव में आए थे और फिर अठारह सौ तिरानवे में उन्होंने अपने घर के आगे की ज़मीन खरीद ली और उस ज़मीन में जापानी स्टाइल का एक गार्डन बनाया। उस गार्डन में उन्होंने पानी भर के एक तालाब बनाया और उस तालाब के ऊपर एक पुल भी बनाया। इस गार्डन को तैयार करने के बाद उन्होंने खुद को दुनिया से आइसोलेट कर लिया और अपनी आखिरी सीरीज द वाटर लिलीज बनाना शुरू कर दिया। गार्डन के किनारे पर उन्होंने कांच की दीवारों का एक स्टूडियो बनाया। उसके बाद उन्होंने उस गार्डन की हर घंटे की बदलती तस्वीर बनाना शुरू कर दी। यह मास्टरपीस अब the National Museum of Western Art Tokyo में देखे जा सकते हैं। सातवें नंबर पर आती है Starry Night by Vincent van Gogh. यह पेंटिंग वैन गॉग ने उन्नीस सौ नवासी में बनाई थी। विंसेंट कुछ महीनों के लिए फ्रांस के एक असालियम में रुके थे। उसी असालियम की खिड़की से दिखने वाले नज़ारे से विंसेंट को इस पेंटिंग की इंस्पिरेशन मिली। पेंटिंग विंसेंट की ऑब्जर्वेशन को दर्शाता है और उनकी आर्टिस्टिक क्रिएटिविटी को भी दिखाता है। पेंटिंग में हम आसमान में चमकते सितारे और ग्रह भी देख सकते हैं। नीचे जो बसा गांव है वह उसकी साइलम की खिड़की से नहीं दिखता था, तो विंसेंट ने इसको अपना काल्पनिक रूप में तैयार किया। मजे की बात यह है कि दोस्तों कि विंसेंट ने यह पेंटिंग दिन के समय में पूरी करी और कई महीनों तक वह इस पर काम करते रहे। यह पेंटिंग अब Museum of Modern Art New York में देखी जा सकती है। छठे नंबर पर आती है the snail by Henri Matisse. यह कोलाज हेनरी मैथिस ने उन्नीस सौ तिरपन में बनाया था। 1948 के बाद मैथिस अपनी बीमारी के चलते पेंटिंग नहीं कर पाए थे, लेकिन बेड रेस्ट करते हुए भी उन्होंने कई सारे आर्टवर्क प्रोड्यूस करे, जिनको अब गुआचीज डिकॉपी के नाम से जाना जाता है। इन art अटैक में ज़्यादातर मैटिस ने कागज़ के टुकड़े काटकर चिपकाए थे। यह टुकड़े चिपकाने के लिए मैटिस अपने असिस्टेंट्स को इंस्ट्रक्शन देते थे। मैटिस एक सफ़ेद बैकग्राउंड के ऊपर रंगीन कागज़ों को काटकर चिपकाने का आदेश अपने असिस्टेंट को देते थे और फिर वह यह भी बताते थे कि यह कागज़ एग्जैक्टली किस शेप में और किस एंगल में कहाँ पर चिपकाया जाए। मैटिस ने स्नेल थीम पर कई सारे आर्टवर्क तैयार किए थे, जिसमें से हम नेचुरल कलर्स और स्नेल के सेल में बने वाली स्पाइरल को भी देख सकते हैं। यह आर्टवर्क अब टेल म्यूजियम यूनाइटेड किंगडम में डिस्प्ले पर लगा हुआ है। पांचवें नंबर पर आती है गर्निका बाय पैब्लो पिकासो। यह पेंटिंग पिकासो ने उन्नीस सौ सैंतीस में बनाई थी। यह पेंटिंग पिकासो की सबसे मशहूर ही नहीं बल्कि दुनिया की सबसे मशहूर पेंटिंग में से एक पेंटिंग बन गई। यह पेंटिंग एक सच्ची घटना पर आधारित है। स्पेनिश सिविल वॉर के दौरान गर्निका और बास्की सिटी में बहुत भारी बमबारी हुई थी। यह पेंटिंग उसी बमबारी को चित्रित करती है। मजे की बात यह है कि उसी साल स्पेन के लेफ्टिस्ट सरकार ने इस पेंटिंग को पेरिस के वर्ल्ड फेयर में एक मुराल की तरह पेश किया।
उन्नीस सौ चौहत्तर में निशा प्राची नाम के एक आर्टिस्ट ने इस पर स्प्रे पेंट करके इसको खराब करने की कोशिश की थी, लेकिन म्यूजियम ने इस पेंटिंग को फिर से रिस्टोर कर लिया क्योंकि स्प्रे में पक्के रंगों का इस्तेमाल नहीं किया गया था। यह पेंटिंग अब museum of modern art New York city में देखी जा सकती है। चौथे नंबर पर आती है द बर्लिन वॉल। दोस्तों, यह कोई एक पेंटिंग नहीं है और किसी एक इंसान ने नहीं बनाई है। यह एक ऐसी दीवार है जो कोल्ड वॉर के दौरान उन्नीस सौ इकसठ में बनाई गई थी, जिसने बर्लिन को दो हिस्सों यानी ईस्ट बर्लिन और वेस्ट बर्लिन में बांट दिया था। उन्नीस सौ चौरानवे में पूरी तरह धराशायी होने तक यह दीवार खड़ी रही। उन्नीस सौ अस्सी में इस दीवार को दोबारा से बनाकर इसको चौदह फीट ऊंचा कर दिया था और फिर यह बर्लिन वॉल मानो दुनिया भर के आर्टिस्टों के लिए कैनवास बन गई। दुनिया भर से आर्टिस्ट आते और इस दीवार पर ग्राफिटी के जरिए खुद को एक्सप्रेस करते। दीवार को ध्यान से देखें तो एक साइड प्लेन वॉल कलर से रंगी हुई है और दूसरी साइड इस पर हमें कई सारी paintings देखने को मिल जाएंगी। वेस्ट बर्लिन साइड पूरी तरह से और ग्राफिटी से भरी हुई थी और ईस्ट बर्लिन वाली साइड एक भी आर्टवर्क नहीं था क्योंकि लोगों को उस दीवार के पास जाने की अनुमति नहीं थी। हालांकि यह दीवार अब मौजूद नहीं है, लेकिन इस पर बनी हुई ग्राफिटी और art अमर हो गई। तीसरे नंबर पर आती है Les Mis by Banksy. The Miserable नाम से मशहूर यह स्ट्रीट पेंटिंग बहुत क्लियर मैसेज देती है। बैंक्सी इंग्लैंड में बसे हुए एक गुमनाम स्ट्रीट आर्टिस्ट हैं जिनकी पहचान अभी भी कंफर्म नहीं है। बैंक्सी के बनाए कुछ स्प्रे पेंटिंग और स्ट्रीट art हाल ही में काफ़ी चर्चा का विषय बने हुए हैं। दूसरे नंबर पर आती है Campbell's soup cans by Andy Warhol. यह आर्टवर्क एंडी वारहोल ने उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ बासठ के बीच बनाया था। यह आर्टवर्क बत्तीस कैनवस में फैला हुआ है। जिस समय एंडी ने यह सूप केन्स की पेंटिंग बनाई थी उस समय कंपनी बत्तीस अलग अलग फ्लेवर के सूप बनाकर बेचती थी। वॉरहोल पेंटर बनने के पहले एक कॉमर्शियल इलस्ट्रेटर थे। वॉरहोल ने कैम्पबेल की सूप केन्स को दिखाने के लिए अलग अलग तरह के आर्टवर्क तैयार किए थे। वॉरहोल की सूप केन्स पेंटिंग को उस समय के एब्स्ट्रैक्ट इम्प्रेशनिज्म कलाकारों द्वारा काफ़ी क्रिटिसाइज किया गया, लेकिन बाद में पेंटिंग्स और आर्टवर्क कॉमर्स और मास मीडिया की नींव बनकर उभरे। यह पेंटिंग अब museum of modern art New York city में देखी जा सकती है। पहले नंबर पर आती है Mona Lisa by Leonardo da Vinci. हल्की सी मुस्कान लिए न खुश न उदास, आपकी आंखों में देखती इस औरत को कौन नहीं जानता। ब्रिटिश अखबार द इंडिपेंडेंट ने दो हज़ार पाँच में से दुनिया की सबसे ज़्यादा जानी और देखी जाने वाली पेंटिंग बताया, जिसके बारे में सबसे ज़्यादा कहा लिखा और पैरोडी बनाई गई। लियोनार्डो दा विंची के द्वारा कृत एक विश्व प्रसिद्ध चित्र है। यह एक विचारमग्न स्त्री का चित्र है जो अत्यंत हल्की मुस्कान लिए हुए है। यह संसार की संभवतः सबसे प्रसिद्ध पेंटिंग है जो पेंटिंग और दृश्य कला के पर्याप्त मानी जाती है। ऐसा माना जाता है कि इतालवी चित्रकार लियोनार्डो दा विंची ने मोनालिसा नामक यह चित्र।
1503 से 1514 के बीच बनाई थी। इस पेंटिंग की कीमत इंडियन रुपयों के हिसाब से पाँच हज़ार दो सौ तिरपन करोड़ मानी जाती है। यह पेंटिंग अभी लूवरे म्यूजियम इन पेरिस में देखी जा सकती है।